नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में और इस वीडियो में हम देखेंगे मूल अधिकार पार्ट नंबर तीन। देखिए, fundamental राइट के दो पार्ट हम देख चुके हैं ऑलरेडी। इसमें पार्ट नंबर थ्री है, इसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि देखिए बारह से लेके पैंतीस तक टोटल है fundamental rights. आर्टिकल बारह में डिफाइन क्या किया गया है? राज्य को, यानी कि स्टेट को डिफाइन किया गया है। स्टेट क्या क्या हो सकता है, क्योंकि आपके अगर मान लीजिए मूल अधिकार या fundamental राइट वायलेट हुए या हनन हुए तो किसके खिलाफ आप जाएंगे, तो वो है स्टेट। स्टेट में क्या आता है? गवर्नमेंट ऑफ india की एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव, स्टेट गवर्नमेंट की executive legislative plus local authority plus semi government जैसे कि ये ओएनजीसी, भेल और ये सब, प्लस जो प्राइवेट बॉडी जो कि गवर्नमेंट ऑफ india से कुल मिला के सपोर्ट से काम करती हैं, उनको भी आ सकती हैं आर्टिकल बारह में। फिर आर्टिकल तेरह में हमने ये देखा कि कुछ ऐसे लॉ या कानून जो किसी के fundamental राइट या मूल अधिकारों का हनन करते हैं वो शून्य होंगे, यानी कि they should be null and void. और ऐसे लॉज में कौन-कौन आएगा? पार्लियामेंट ऑफ india के जो लॉज हैं, प्लस स्टेट गवर्नमेंट के लॉज हैं, प्लस ऑर्डिनेंस आपके प्रेसिडेंट और गवर्नर के, प्लस कई सारे डेलीगेशन जो होते हैं, <clears throat> जो स्टैट्यूटरी और प्रोविजंस होते हैं, बाई लॉज और ये सब। तो कुल मिला के कोई भी ऐसी चीज होगी वो सभी थर्टीन में आएगी। और इवन कॉन्स्टिट्यूशनल अगर अमेंडमेंट हुआ है, उसने भी अगर किसी के fundamental राइट को वायोलेट कर दिया है, यानी कि जो उसके मूल अधिकार है उसका हनन कर दिया है, वो भी आएंगे। ठीक है, तो उन्हों उन वो भी अब जो केशवानंदा भारती केस था उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद से सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि वो उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। तो जुडिशियल रिव्यू यानी कि जो न्यायिक समीक्षा है वो किस आर्टिकल के अंदर आती है? आर्टिकल नंबर थर्टीन। उसमें क्या है कि आपका कोई किसी लॉ की वजह से आपका fundamental राइट वायलेट हो गया तो आप आर्टिकल थर्टी टू के तहत सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। सुप्रीम कोर्ट कोर्ट पांच तरीके की रिट इशू कर देगा, जो मैंने बताया था आपको, वो रिट हम अलग से इशू करेंगे, दे, करेंगे मतलब देखेंगे। और या फिर आप हाई कोर्ट जा सकते हो दो सौ छब्बीस आर्टिकल के तहत। देखिए इसमें मैं एकदम ये बता दे रहा हूँ, देखिए बारह तेरह हमने देख लिया, अब चौदह आर्टिकल क्या है? चौदह आर्टिकल है इक्वलिटी बिफोर लॉ या फिर इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। ठीक है, इसमें एक एक चीज एक मतलब पहले अभी लाइन वाइज आप ये समझ लीजिए कि इस लॉ में क्या बताया गया। तो इसमें ये बताया गया है कि लॉ के सामने सब बराबर है, उसमें एक पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, एक निगेटिव कॉन्सेप्ट है, वो हम अलग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, पूरा डिटेल में एक एक चीज बताऊंगा। तो फोर्टीन क्या है? फोर्टीन आर्टिकल में लिखा हुआ है, देखिए पहली बात तो छह fundamental राइट हैं टोटल मिला के। पहला है राइट टू इक्वालिटी यानी कि समता का अधिकार, ये आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक में डिस्कस किया गया है। ठीक है, फिर है राइट टू फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, ये आर्टिकल उन्नीस से लेके बाईस तक में डिस्कस किया गया है। फिर आपका है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये है तेईस और चौबीस। फिर आपका है धर्म धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, तो ये वाला है पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस। फिर है आपका संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, यानी कि कल्चरल और पॉलिटिकल राइट, वो है ट्वेंटी नाइन और थर्टी। देखिए ये अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप एक काम जरूर करिएगा कि जो laxmikant की बुक है उससे भी एक बार आप रिवीजन करते जाएं, ठीक है। तो ये हो गया right to freedom of religion, ये हो गया कल्चरल और एजुकेशन राइट ऑफ माइनॉरिटीज। और थर्टी वन तो खत्म कर दिया गया, राइट टू प्रॉपर्टी यानी कि संपत्ति का अधिकार था, उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत खत्म कर दिया गया है। और थर्टी टू में तो यही चीज बताई गई कि अगर आपका लॉ कोई भी मूल अधिकार हनन हुआ है तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। तो थर्टी टू मतलब राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है, उसमें आपको इस बात का भी fundamental राइट है कि आप सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली जा सकते हो। अब देखिए थोड़ा सा ट्रिक से ना इसको सब कुछ मतलब किसी तरह याद रखिए। देखिए चौदह में क्या दिया हुआ है, चौदह में दिया गया है कि equality before law, equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी कि विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, ये दो चीजें दी गई हैं। एग्जैक्टली एक इसमें पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, एक निगेटिव कॉन्सेप्ट है। निगेटिव कॉन्सेप्ट ब्रिटिश से लिया गया है, पॉजिटिव कॉन्सेप्ट यूएस से लिया गया है। ये क्या है ये सब देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पंद्रह आर्टिकल यह कहता है कि धर्म, मूल, वंश, लिंग और जन्म के आधार पर आप किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं। स्टेट किसी के साथ इन पांच चीजों के आधार पर, धर्म, मूल, वंश, लिंग और जन्म। और उसमें लिखा है कि ओनली भी, ओनली का मतलब यह है कि इन पांच के अलावा जो स्टेट है वो डिस्क्रिमिनेट कर सकता है। वो सब हम डिटेल में प्रोविजन देखेंगे। तो पंद्रह क्या हो गया आपका, डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं। सोलह हो गया पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में किसी के साथ आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता है स्टेट, यानी कि लोक नियोजन में। सत्रह क्या हो गया, अनटचेबिलिटी बिल्कुल हर फॉर्म में ये समाप्त की जाती है india से। देखिए अनटचेबिलिटी एक्चुअली कहीं constitution में डिफाइंड नहीं है, ठीक है, तो ये वाली चीज़ भी आ सकती है आपसे, ये पता होना चाहिए आपको। अनटचेबिलिटी यानी कि अस्पृश्यता, ठीक है। आठवां, अठारहवां है कि अबॉलिशन ऑफ टाइटल, मतलब कि उपाधियों पर रोक है, जैसे पहले होता था राजा धीराजा महाराजा ये सब, ठीक है, तो ये सब जो उपाधियां सब बंद कर दी गई हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि किसी को अवार्ड नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये उपाधियां मतलब इसलिए है कि मतलब एक तरह से लोगों में बराबरी की भावना रहे, ऐसा नहीं कि वो राजा धीराजा है, हम सिर्फ एक नॉर्मल आदमी है, तो ये सब बातें ना रहे। इसमें एक चीज ये है कि जो ये वाला प्रिंसिपल है वो ये जरूर कहता है कि ये समानता का मतलब आप ये नहीं है कि आप <clears throat> मेरिट को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, तो इसीलिए अवार्ड दिए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ india द्वारा, भारत रत्न दिया जाता है, पद्म अवार्ड दिए जाते हैं।
लेकिन उसमें लिखा हुआ है कि आप ये जो अवार्ड है ये ऐसे नहीं लिख सकते हैं। मान लीजिए आपका नाम है कमल, तो आप ये नहीं लिख सकते हैं भारत रत्न कमल, ठीक है। तो ये आप सफिक्स या प्रीफिक्स में जोड़ नहीं सकते हैं। तो ये अवार्ड अलग चीज़ है, वो टाइटल नहीं है, वो टाइटल में नहीं आता है। तो ये हो गया अठारह। उन्नीस वाला जो है, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, ये स्वतंत्रता का अधिकार है, यानी कि राइट टू फ्रीडम है। उन्नीस में ये प्रोटेक्शन है, छः राइट हैं आपके, मतलब आप स्पीच और एक्सप्रेशन है, जैसे कि जिसकी हमेशा ये जो मूवी वाले हैं, प्रेस वाले लोग हैं, ये लोग कई बार इसका गलत यूज़ करते हैं, जैसे अभी पद्मावती में हो रहा है जो। फिर असेंबली है कि आप सम्मेलन करने का आपको बिल्कुल अधिकार है, हाँ उसमें भी लेकिन कुछ कुछ क्लॉज हैं सब जगह, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई जो चीज़ यहाँ पे लिख गई वो एकदम एब्सोल्यूट नहीं है कुछ भी, कि आपने असेंबली करके और बाकायदा किसी को घेर घार लिया, ऐसा ये सब चीज़ें नहीं हो सकती, वो सब हम देखेंगे। एसोसिएशन आप बना सकते हैं बिल्कुल, लेकिन ऐसा एसोसिएशन नहीं बना सकते हैं कि आप बिल्कुल सरकार को अनस्टेबल कर देंगे। तो हर जगह कुछ कुछ चीज़ें हैं ज़रूर। मूवमेंट आप संरक्षण का अधिकार है, संचरण, रेसिडेंस का अधिकार है, लेकिन आप जम्मू कश्मीर में नहीं ले सकते हैं। तो हर जगह कुछ कुछ एक्सेप्शन है। प्रोफेशन का अधिकार है, आप कोई भी मतलब धंधा अपना सकते हैं, ये सब चीज़ें। तो आर्टिकल 19 में ये सब चीज़ें डिफाइंड है, छह rights का प्रोटेक्शन है यहाँ पे। आर्टिकल 20 और आर्टिकल 22 में बड़ा कंफ्यूजन रहता है। 20 का मतलब यह है कि कन्विक्शन फॉर ऑफेंसेस, मतलब आपने एक मान लीजिए एक कोई कैदी है, उसको सजा मिली है, उसको सजा मिली तो आप जितनी जो लॉ में लिखी गई हैं चीज़ें, मतलब कानून से ज़्यादा आप उसको सजा नहीं दे सकते हैं। और उसमें फिर तीन चीज़ें और हैं कि आप उसी का बयान उसी के खिलाफ नहीं यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप ऐसा सजा नहीं दे सकते हैं उसको कि आप पिछली डेट से, मतलब उसने लॉ अभी किया है, मतलब कुछ कोई भी उसने गुनाह अभी किया है और वो लॉ बनाया गया, मान लीजिए उसका कोई लॉ नहीं था, और या फिर समझ लीजिए किसी ने हिस्ट्री में कोई गुनाह कर दिया होगा, 1960 में कोई गुनाह किया गया और उसका जो कानून है वो 2000 में आ गया या फिर 1980 में आ गया, तो आप उसको ये नहीं सजा कह के दे सकते हैं कि नहीं नहीं आपने 1960 में भी किया था, तो मतलब जो लॉ के प्रोविजंस है उन्हीं के हिसाब से सजा दे सकते हैं। तो इसीलिए ये प्रोटेक्शन है किससे, कन्विक्शन फॉर ऑफेंसेस से, मतलब अगर आपको सजा मिल चुकी है इसलिए कि आपको सजा ज्यादा ना मिल जाए, ठीक है। ये 20 में डिफाइंड है। 22 में क्या डिफाइंड है कि गिरफ्तारी और निषेध में स्वतंत्रता है, मतलब कि प्रोटेक्शन अगेंस्ट, ये प्रोटेक्शन ऑफ अरेस्ट और डिटेंशन। अब देखिए जो मैंने बताया था आपको कि सिटीजन वाले चैप्टर में कि दो टाइप के लोग होते हैं india में, या तो विदेशी होंगे या फिर अपने देशी नागरिक होंगे। जो विदेशी हैं उसमें दो टाइप के होते हैं, एक होता है फ्रेंडली वाला मित्र विदेशी और एक होता है शत्रु विदेशी। लेकिन शत्रु विदेशी वाला जो है उसको 22 वाला आर्टिकल राइट से संरक्षण नहीं है, ठीक है। इसका ये मतलब है कि मतलब आपको ऐसे नहीं उठा के गिरफ्तार कर लिया, कोई आर्बिट्रेरी कानून, आप जा रहे हैं ऐसे पुलिस को मनाया और उठा के गिरफ्तार कर लिया। तो इसी के लिए इसमें constitution में प्रोविजन दिए गए हैं कि पुलिस की जो एट्रोसिटीज होती हैं, कई बार जैसे पुलिस वाले लोग ऐसे कुछ पैसे वैसे खा के ऐसे कर सकते हैं या फिर करते भी हैं, india में कई जगह होता है ऐसा, कानपुर में तो विशेषकर होता है ऐसा। तो ये सब चीज़ें ऐसे नहीं कि आप किसी को भी उठा के गिरफ्तार कर लो और किसी को भी डिटेन कर लो। गिरफ्तारी के लिए भी सब प्रोविज़न दिए गए हैं और अगर आपको डिटेन करना है उसमें भी दो टाइप के डिटेंशन होते हैं, एक होता है प्रिवेंटिव और एक होता है प्यूनिटिव। प्यूनिटिव का, प्रिवेंटिव का तो मतलब ये समझ लीजिए कि ये है कि अगर मान लीजिए जैसे आपने देखा होगा कि इलेक्शन हुआ तो कुछ जो छठे हुए बदमाश होते हैं उनको उठा के बंद कर दिया जाता है। ये इसका <laughs> मतलब ये है कि उनको प्रिवेंट करना कि वो गुनाह कर ना पाए, ठीक है। बाकी डिटेल में हम देखेंगे सब इसमें। तो ये हो गया 20 और ये 22। 21 वाला जो आर्टिकल है, आर्टिकल 21 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सुप्रीम कोर्ट इसको टाइम टू टाइम और ज़्यादा इसको एलेबोरेट करती रहती है, कुछ ना कुछ इंटरप्रेट करती रहती है, जैसे right to living, right to clean air, right to food, right to shelter, पता नहीं कौन कौन से इसमें राइट जोड़ दिए गए हैं। Protection of life and liberty, ये वाला जो राइट है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, right to life and personal liberty, ये वाला बहुत विस्तार से देखेंगे हम लोग। तो ये हो गया आपके स्वतंत्रता के अधिकार 19, 20, 21, 22। अब इसमें एक 21 ए और ये राइट जोड़ दिया गया है। इसका मतलब ये है कि जो 6 से 14 साल तक के बच्चे हैं उनको प्राइमरी एजुकेशन का, ये जो प्राइमरी एजुकेशन का fundamental राइट है, मतलब ये उनको मिलनी ही चाहिए, fundamental राइट है, ठीक है। 0 से लेके 6 साल तक के बच्चों को जो एजुकेशन और एलिमेंट्री वाली वो डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व में डिफाइंड है, और 6 से 14 साल तक वालों के लिए fundamental राइट में प्रोविजन है, ठीक है। तो ये राइट टू एलिमेंट्री एजुकेशन, ये जो है ये प्राइमरी एजुकेशन 6 से 14 साल तक में ये जितने भी बच्चे हैं उनको ये प्राइमरी एजुकेशन मिलनी ही चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं इसमें 21 ए में, सब हम डिस्कस करेंगे एक एक चीज़, ठीक है। आप लोग अगर इसको सपोर्ट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे मैं उतनी जल्दी laxmikant खत्म कर दूंगा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट राइट है वो है शोषण के विरुद्ध, यानी कि राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, आर्टिकल 23 और 24 में डिफाइंड है। देखिए सिंपल भाषा में समझिए, 23 में क्या डिफाइंड है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग कुल मिला के बैन है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं हो सकती है, बेगार नहीं हो सकता है, फोर्स लेबर नहीं हो सकता है, मतलब कि आपसे कोई जबरदस्ती काम नहीं करा सकता है। और ये वाला जो राइट है ये एक्चुअली स्टेट के और प्लस प्राइवेट इंडिविजुअल्स के भी खिलाफ आपको दिया गया है, ठीक है, 23 वाला। 24 का मतलब है कि चिल्ड्रन को एम्प्लॉय नहीं कर सकते हैं, हजार्डस इंडस्ट्री अगर हानिकारक इंडस्ट्री है, अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पे इतना ज़्यादा नहीं है तो फिर वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। 23 24 हो गया। फिर धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to freedom of religion, 25, 26, 27, 28। देखिए 25 का मतलब है कि अंतःकरण की और धर्म को अबाध रूप से मानने, मतलब कि freedom of conscience, freedom of free profession, freedom of practice और प्रोपेगेशन, मतलब आप अपना धर्म मान सकते हैं, उसको प्रोपेगेट कर सकते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि फोर्स कन्वर्जन कर दोगे, ठीक है। तो हर जगह थोड़े थोड़े इसमें ये भी है कि आप कुछ कुछ एक्सेप्शन भी दिए गए हैं और कुछ कुछ ऐसे डिटर करने वाले भी एलिमेंट दिए गए हैं कि ऐसा नहीं कि सब एब्सोल्यूट हो जाए। तो ये वाला जो है freedom of conscience, free profession, practice और प्रोपेगेशन ऑफ रिलीजन, ये वाला 25 में डिफाइंड है। 26 में है कि freedom to manage religious affairs, की अपना धार्मिक जितने भी धार्मिक कार्य हैं आपको अपना प्रबंध कर सकते हैं, उसकी स्वतंत्रता है। 27 में ये है कि पेमेंट ऑफ टैक्सेस, मतलब अगर आप आपको आपसे टैक्स नहीं लिया जा सकता है कि अगर कोई आप धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो उसके लिए टैक्स के लिए आपको छूट मिलेगी, ठीक है, ये है 27 में डिफाइंड है। 28 का मतलब ये है कि अगर कोई स्टेट का गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और वहाँ पे पहली बात तो ये कि कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जा सकती है। दूसरी बात ये है कि वो किसी भी दूसरे, मान लीजिए कोई ऐसे हिंदू स्कूल है, वहाँ पे ऐसा अगर कुछ मान लीजिए हिंदी का, हिंदू को, हिंदुओं का कोई पर्व मनाया जा रहा है तो वहाँ पे किसी दूसरे धर्म के लोगों को, मुस्लिम या फिर सिख ईसाई, इन लोगों को ज़बरदस्ती नहीं ऐसे अटेंडेंस के लिए मजबूर किया जा सकता है, उपस्थिति के लिए। अगर उनकी मर्जी होगी तो आएंगे, तो उनकी कंसेंट जरूरी है। ये 28 में डिफाइंड है। 29 और ट्वेंटी थर्ड, सॉरी, 29 और 30 में माइनॉरिटीज़ के राइट डिफाइंड है, यानी कि राइट कल्चरल और एजुकेशन राइट है। इसमें पहला है कि अल्पसंख्यकों की भाषा और लिपि की सुरक्षा, वो सब कर सकते हैं। और 30 का मतलब ये है कि स्थापना और प्रशासन की, मतलब माइनॉरिटीज़ भी अपने प्रचार प्रसार के लिए एडमिनिस्टर कर सकते हैं और प्लस इस्टेब्लिश कर सकते हैं इंस्टीट्यूशंस। तो ये समझ में आ गया 12 से 30 तक। 12 क्या है, स्टेट के डेफिनेशन है। 13 में वो सब लॉ है जो fundamental राइट को वायलेट करते हैं, वो सब वॉइड हो गए। 14 में क्या है, इक्वलिटी बिफोर लॉ है। 15 में क्या है कि स्टेट डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है धर्म, जाति और कौन कौन सी चीज़ें, ये धर्म, जाति, धर्म, मूल, वंश, लिंग और जन्म के आधार पर। 16 में क्या है कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में स्टेट, अ, अ, किसी के साथ ऐसे दुर्व्यवहार नहीं कर सकता है, सबको बराबर करना पड़ेगा, उसमें भी कुछ कुछ एक्सेप्शन है, नहीं तो रिजर्वेशन ही नहीं हो पाता फिर तो, ठीक है। तो 17 में क्या है कि अनटचेबिलिटी यानी कि अस्पृश्यता खत्म है और उसका किसी भी फॉर्म में india में वैलिड नहीं है। 18 में क्या है कि एबोल्यूशन ऑफ टाइटल। 19 में क्या है कि वो 6 टाइप के right, freedom of speech, Padmavati वाला ध्यान रखिएगा कि स्पीच कर सकते हैं, असेंबली कर सकते हैं, एसोसिएशन बना सकते हैं, मूवमेंट, रेसिडेंस, प्रोफेशन। 20 में क्या है, प्रोटेक्शन इन कन्विक्शन, यानी कि आपको अगर सजा दी गई है तो उसके जो लॉ के हिसाब से ही आपको दी जाएगी, ऐसा नहीं कि ज़्यादा सजा दे दी जाएगी या फिर पीछे वाला उठा के दे दिया जाएगा या फिर कुछ और आपके साथ टायरनी नहीं की जा सकती है अगर सजा दी गई है, जितने प्रोविजंस हैं उतना ही दिया जाएगा। 21 में right to life and personal liberty, 21 A में एलिमेंट्री एजुकेशन 6 से 14 साल तक के बच्चों के लिए। 22 में अरेस्ट और डिटेंशन से प्रिवेंशन है कि आपको अरेस्ट किया गया है तो बाकायदा 24 घंटे के अंदर हैबियस कॉर्पस के, आ, के तहत मजिस्ट्रेट को दिखाना पड़ेगा, उसमें भी कुछ कुछ वो है, प्रिवेंटिव डिटेंशन है, एक प्यूनिटिव डिटेंशन वो अलग है।
ठीक है। 23 और 24 में क्या है, 23 में बेगार और जो फोर्स लेबर है वो सब मना है, ट्रैफिकिंग नहीं हो सकती। 24 में चाइल्ड लेबर नहीं अलाउड है हैजार्डस इंडस्ट्री में। 25 में क्या है कि फ्रीडम ऑफ कॉन्साइंस वाला है। 26 में क्या है कि freedom to manage religious affairs है। 27 में कर वाला है, ठीक है। 28 में अगर आप देखें तो वो है अटेंडेंस वाला। और 29 में क्या है, 29 और 30 जो है माइनॉरिटी वाले rights है, तो अल्पसंख्यकों की भाषा और लिपि की सुरक्षा। अब ये तो हो गया 30 तक। 31 ए बी सी आपको मैंने बता दिया था, ठीक है। 31 ए क्या था, एक्विजिशन ऑफ स्टेट, अगर कोई, अ, स्टेट को, अ, ये मतलब किसी भूमि का अधिग्रहण करना है उसके लिए इसमें, अ, रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं fundamental राइट में। 31 बी क्या है कि 9 शेड्यूल से एक्सेप्शन वाले यहाँ पे fundamental राइट में रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। 9 शेड्यूल मैंने आपको बताया था, उसमें पिछले वाले वीडियो में देखिएगा पूरा। 31 सी का क्या मतलब है कि अगर डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के इंप्लीमेंट करने के लिए, अ, fundamental राइट पे कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। 32 वाला क्या है, 32 वाला वही कि आपका fundamental राइट अगर वायलेट हुआ है तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें मैंने बता दी थी। 33, 34, 35 वाला आप बताइए कमेंट करके अगर आपको पिछले वाली वीडियो से याद हो तो। ये था पा-, fundamental राइट का आर्टिकल नंबर 3। देखिए इसमें शायद 4-5 वीडियो और लगेंगे क्योंकि मैं ये fundamental राइट समझाना चाहता हूँ और ऐसा समझाना चाहता हूँ कि एक एक चीज़ एकदम सिंप्लीफाई हो जाए, क्योंकि टेक्निकल वर्ड बहुत ज़्यादा है इसमें। इसको सुन, अ, मतलब नॉर्मल सरल देसी भाषा में समझाने के लिए मैं काफ़ी देर से जुटा हूँ इसको कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बन जाए। अगर आपको प्लीज़ ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए कम से कम। और ऐसे वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लाइक और शेयर करेंगे तो उतने ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे और जितने ज़्यादा व्यूज़ होंगे मुझे ये लगेगा कि मतलब सही बात इसकी डिमांड है, तो जहाँ पे डिमांड है वहीं पे काम करना चाहिए, ठीक है। Thank you for listening, please do like and share.